पता नहीं कपिल सिब्बल को हिंदू धर्म से इतना नफरत क्यों है। हिंदुओं के विरोध में हर मामले में सुप्रीम कोर्ट पहुँच जाते हैं। सोमनाथ मंदिर के पास अवैध निर्माण ध्वस्त किया जा रहा था और यह आदमी किसी औलिया ए दिन समिति की ओर से सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए और कहा कि अवैध निर्माण ध्वस्तीकरण को रोका जाए और गुजरात हाईकोर्ट के फैसले को बदल दिया जाए। जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथ की पीठ ने कपिल सिब्बल की याचिका खारिज करते हुए सोमनाथ में बुलडोजर कार्रवाई रोकने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वहाँ ज़मीन सरकारी है, न कि किसी मुस्लिम समिति की। अब लगता है कि कपिल सिब्बल को आदत हो गई है कि सौ सौ जूते खाने के बाद भी तमाशा घूस के देखेंगे। दरअसल गुजरात के गिर सोमनाथ बुलडोजर एक्शन के मामले में शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान शीर्ष अदालत ने कोई भी आदेश पारित करने से इनकार कर दिया। शीर्ष अदालत ने कहा कि यह सरकारी ज़मीन है। जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथ की बेंच ने कहा कि अगले आदेश तक ज़मीन का कब्जा सरकार के पास रहेगा और किसी तीसरे पक्ष को आवंटित नहीं किया जाएगा। मुस्लिम पार्टी की तरफ़ से दलीलें पेश करते हुए कपिल सिब्बल ने कहा कि यह संरक्षित स्मारक है, किसी तीसरे पक्ष का अधिकार नहीं। इस पर जस्टिस गवई ने कहा कि तीसरे पक्ष के अधिकार क्या है? ये सरकारी ज़मीन है। हाईकोर्ट को मामले की जानकारी है। सिब्बल ने कहा कि यह आपके आदेश की अवमानना है। सिब्बल ने कहा कि ढहाए जाने का कारण यह बताया गया है कि वे स्मारक अरब सागर के पास है और जल निकाय के पास नहीं हो सकते। संरक्षित स्मारक गिरा दिए गए, क्या आपके आदेश के बावजूद इसकी कल्पना कर सकते हैं? सिब्बल के इस दलील पर सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि कोई भी संरक्षित स्मारक नहीं था। जस्टिस गवई ने कहा कि हाईकोर्ट का यह आदेश 2015 में पारित किया गया था। आप भूमि का उपयोग केवल बताए गए उद्देश्यों के लिए कर सकते हैं। गुजरात हाईकोर्ट ने भी यथास्थिति बनाए रखने का आदेश देने से इनकार कर दिया था। एमजी का कहना है कि अगले आदेश तक ज़मीन का कब्जा सरकार के पास रहेगा और किसी तीसरे पक्ष को आवंटित नहीं किया जाएगा। ऐसे में हमें कोई अंतरिम आदेश पारित करना ज़रूरी नहीं लगता। गिर सोमनाथ प्रशासन ने 28 सितंबर को मुस्लिमों के कुछ पूजा स्थलों, घरों और कब्रों पर बुलडोजर चला दिया था। इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अवमानना याचिका दायर की गई है। इसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के बुलडोजर एक्शन पर रोक के आदेश के बाद भी बड़े पैमाने पर तोड़फोड़ की कार्रवाई की गई। गिर सोमनाथ के कलेक्टर और अन्य अधिकारियों के खिलाफ अवमानना कार्रवाई की मांग की गई है। प्रशासन की कार्रवाई के खिलाफ समस्त पाटनी मुस्लिम जमात ने याचिका दाखिल की। उसने अपनी याचिका में सुप्रीम कोर्ट द्वारा 17 सितंबर 2024 के आदेश के उल्लंघन को लेकर कार्रवाई करने की मांग की है। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news.